जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मैंने आपको कई दिन पहले, कुछ दिन पहले एक बात बताई थी कि एक लड़का है जिसका जो है 2018 के बैच में वो सिलेक्ट हुआ था और उसका जो है ट्रेनिंग में, ट्रेनिंग करते करते जो है उसकी जान चली गई थी। तो दोस्तों ये पूरा मामला क्या है और कैसे चली गई थी, वो लड़का जो है बीएसएफ में सेलेक्ट हुआ था और उसकी जान कैसे गई, क्या हुआ, ये पूरा डिटेल में मैं आज थोड़ा सा आपको बताने की कोशिश करता हूँ। इसके रिगार्डिंग मेरे एक दो दोस्तों ने मुझे मैसेज भी किया था, तो सोचा अभी आपका मेडिकल चल रहा है तो आपके लिए ये ये बात थोड़ी सी ज़रूरी हो सकती है, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों क्या है ना, 2018 की बैच जो हमारी बैच थी, हमारे बैच के टाइम पे एक लड़का था बिहार से जिसका नाम था शिव कुमार। उसका सिलेक्शन बीएसएफ में हो गया, उसका मेडिकल भी हो गया और वो जो है ट्रेनिंग में चला गया। अब ट्रेनिंग में चला गया, वहाँ पर क्या हुआ दोस्तों कि वो लड़का एक दो महीना ट्रेनिंग किया होगा, उसके बाद ट्रेनिंग में ही ग्राउंड पर ही उसकी जान चली गई। अब जान क्यों चली गई, अब वह ऐसे, ऐसे बताया जाता है, मतलब बता रहे हैं ऐसा उस, मैंने बताया था उसके गांव का जो एक लड़का है मेरे साथ ट्रेनिंग कर रहा था, मेरे साथ सी एस एफ में अपने यहाँ पे सी एस एफ में उसके गांव का एक लड़का तो मेरे साथ ट्रेनिंग कर रहा था, तो वो बताता बता रहा था। तो जो है उसका जो क्या बोलते हैं ट्रेनिंग जो ग्राउंड ग्राउंड में जो रनिंग कर रहा था उस दिन, तो उस दिन उसका जो है ग्राउंड में ही दौड़ते दौड़ते जो है मौत हो गई। अब मौत क्यों हो गई आ, उसके ऊपर थोड़ा सा बात करते हैं। देखो दोस्तों क्या होता है ना, अभी आपका मेडिकल चल रहा है, आप लोग आप लोग क्या करोगे, आपका कोई पॉइंट रहेगा, मैंने कुछ ट्रिक्स आपको बताए हैं, जैसे आइज़ के लिए हो गया वगैरह, या फिर कलर ब्लाइंड के लिए हो गया, या फिर ऑपरेशन के लिए हो गया, ये सारे ट्रिक्स मैंने आपको बताया। अब वो ट्रिक्स आप उसको फॉलो करते हो तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। शायद उसी ने, उस लड़के ने भी ऐसा कुछ किया होगा या फिर उसका कोई प्रॉब्लम रहा होगा तो उसने ऐसी कोई ट्रिक अपनाई होगी और जिससे कि उसका सिलेक्शन हो गया। और हो सकता है उसका जो पॉइंट था या फिर उसका जो जिसमें उसको दिक्कत थी मेडिकल में होने वाली थी, उसने ट्रिक आजमा के आ, मतलब फॉलो करके जो है ज्वाइनिंग ले लिया, तो हो सकता है उसका जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा सीरियस हो। अब मैंने आपको जो ट्रिक्स बताई वो सीरियस प्रॉब्लम के लिए नहीं बताई, मैंने सिर्फ खाली ऐसे प्रॉब्लम्स के लिए ट्रिक्स आपको बताई है कि जिससे कि आपका कोई आगे जाके कोई दिक्कत ना हो, या फिर शारीरिक आप अगर कोई मेहनत करते हो तो उससे भी आपको कोई दिक्कत ना हो। तो उस लड़के का चेस्ट में कुछ दिक्कत था, शायद चेस्ट में बहुत ज़्यादा उसको कुछ तो भी ऑपरेशन ऐसा कुछ दिक्कत था, ऐसा वो लड़का बताता है, एग्जैक्टली उसने बताया नहीं, लेकिन चेस्ट चेस्ट से रिलेटेड उसको जो है थोड़ी सी प्रॉब्लम थी। तो उस लड़के ने थोड़ी सी कुछ ट्रिक्स अपनाई तो जिससे कि उसका जो है मेडिकल क्लियर हो गया। अब आप लोगों को पता ही है ट्रिक्स थोड़ा सा आजमाने से आ, मतलब मेडिकल निकल जाता है। मैंने आपको बता दिया है ट्रिक्स कैसे क्या क्या होता है, तो आपने वीडियोस देख लिए होंगे तो आपको पता ही होगा मेरे मेरे ट्रिक्स के बारे में। तो उसने जो है ऐसी कोई ट्रिक्स आजमाई है और जिससे कि उसका सिलेक्शन हो गया, फिर वो मेडिकल ट्रेन ज्वाइनिंग चला गया, फिर वहाँ पे ट्रेनिंग करना लगा करने लगा।
अब क्या हुआ दोस्तों कि उसका अभी ज़्यादा मेजर इशू होगा, फिर वहाँ पे वो ग्राउंड करने लगा। वहाँ पे पता है आप लोगों का बीएसएफ का ट्रेनिंग कैसा होता है, उसमें बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, बहुत सारी फिजिकल टफनेस जैसे एक्सरसाइज होती है, बहुत सारी रनिंग करनी पड़ती है उन लोगों को। बीएसएफ मतलब आप जानती हो कि कैसी फोर्स है और उनको सच में कितना ज़्यादा मतलब जो होता है फिटनेस कितना ज़रूरी है। तो उसके लिए वहाँ के उस्ताद वगैरह जो होते हैं वो सारे बहुत डिटेल में या फिर बहुत ज़बरदस्त तरीके से जो है आपका फिटनेस या फिर बहुत ज़बरदस्त तरीके से जो है आपका वर्कआउट करके ले लेते हैं। हम हम लोग क्या करते हैं, घर से जाते हैं, नॉर्मल होते हैं, फिर वहाँ जाने के बाद ट्रेनिंग करते हैं तो क्या होता है कि वहाँ पे हम लोगों को अच्छा फ़ौजी बनाने के लिए फ़िटनेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो वहाँ के उस्ताद बहुत अच्छे हम लोगों से मेहनत करवा लेते हैं। अब हम लोग को आदत नहीं होता है ये सब डेली करने का, अब जाके शुरुआत में एकदम से लग गए तो वहाँ पे हम लोग को दिक्कत होती है। तो शायद उस लड़के के साथ भी जो है ऐसा ही दिक्कत हुआ है और जिससे कि उसको ग्राउंड में ही फिर उसका बॉडी जो है सह नहीं पाया शायद, और उसी तरी उसी वजह से उसकी जो बॉडी ने जो है जान छोड़ दिया। फिर दोस्तों क्या हुआ, उसके जो है बॉडी ने जान छोड़ दिया तो फिर उसके बॉडी को घर भेज दिया गया। और फिर आपको अभी पता चल गया कि क्या होता है। अगर आपका मेडिकल में सच में कोई इशू है तो कोई ट्रिक फॉलो मत करो, कुछ मत करो। अगर नॉर्मल है आइस के बारे में या फिर और कुछ मैंने जैसे बताया तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका सच में कोई मेजर इशू है तो कोई ज़्यादा बड़ी ट्रिक्स मत फॉलो करो जिससे आपका सिलेक्शन हो जाए, बाद में फिर पछताना पड़े। अब बात करते हैं दोस्तों, उसकी जान तो चली गई लेकिन उसके घर वालों को क्या मिला उसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। तो क्या है ना दोस्तों, अभी उसका जैसे शरीर चला गया, तिरंगा में लिपट कर उसका शरीर घर पे घर गया, उसके घर वाले तो आपको पता ही है अभी लड़का गया तो कितने दुख में सदमे में होंगे। तो फिर जो गवर्नमेंट मतलब या फिर जो डिपार्टमेंट जो भी है, आपको अगर आपको ऐसे कोई ट्रेनिंग में या फिर अब आप ज्वाइन कर लिए, एक बार ज्वाइन कर लिए तो फिर आपको जो है आपका डिपार्टमेंट कौन-कौन सी चीज़ें देता है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों जो है आपके उसके घर को जो है तीस लाख रुपया जो है उनको कैश में दे दिया गया है। तीस लाख रुपए जो है कैश में उनको घर वाले को दे दिया। उसके बाद आठ या नौ हज़ार रुपये कुछ तो है, इतना अमाउंट है, ज़्यादा मुझे इतना एक्यूरेट पता नहीं है, उसने भी उतना एक्यूरेट नहीं बताया था मेरे दोस्त ने। तो वो बोल रहा था आठ या नौ हज़ार के आसपास जो है थोड़ा सा उनको उनके घर वालों को जो है मंथली पेंशन मिलता रहेगा। घर वाले को मतलब मम्मी पापा का जो है उन लोगों को है आठ या नौ हज़ार रुपये कुछ तो भी मंथली जो है पेमेंट इतना मिलता रहेगा। उसके बाद जो है उसका घर वाला जो छोटा भाई है उसके छोटे भाई को भी नौकरी दे दी जाएगी। तो ऐसा उन लोगों का मतलब डिपार्टमेंट जो है आपको अगर कुछ होता है तो इतनी सारी चीज़ें देती है और बहुत सारी मेडिकल फैसिलिटीज़ वगैरह भी प्रोवाइड की जाती है। तो ये सब जो है अभी उसका भाई बोलते हैं कुछ शायद छोटा था या फिर छोटा है या फिर उसके लायक नहीं हुआ है, तो जो है जब वो उसके लिए लायक हो जाएगा तो उसके घर वालों को, उसके भाई को जो है नौकरी भी दे दी जाएगी।
तो ये सारी चीज़ें थी दोस्तों। तो अगर आपको मेडिकल में ऐसा कोई दिक्कत है तो आप प्लीज़ कोशिश ना करें अगर कोई उसे पास करने के, फिर भी आप अगर खुद से पास होते हो तो फिर अलग बात है, लेकिन ऐसे कोई ट्रिक्स वगैरह ज़्यादा फॉलो करके आप अगर ज़्यादा मेजर इशू है तो ज़्यादा मत फॉलो करने की कोशिश मत करिएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही था, इतना ही मुझे आपको बताना था, ये थोड़ा सा ज़रूरी चीज़ थी इसलिए मैंने आपको बता दी। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।